मधुमिता शुकला कविताओं की दुनिया का जाना माना नाम लेकिन फिर अचानक 9th में 2003 को ऐसा क्या हुआ कि मधुमिता शुकला की मौत दुनिया के लिए पहली बन गई आखिर क्यूं मार दिया गया था उभरती हुई कवित्री को और किस बहुबली से चल रहा था मधुमिता शुकला का अफेर आज की एपिसोड में हम साल 2003 में हुए मधुमिता शुकला हत्या कांट की फाइल को रियोपन करेंगे साल 2003 की बात है जल्दबाजी में उत्तरप्रदेश की मुख्य मंतरी मायावती प्रेस कॉन्फरेंस करती है और कहती हैं कि अगर मधुमिता के परिवार को सरकार की जाच पर भरोसा नहीं है तो वो सरकार के पास अरजी दें हम इस केस की सीबी आई जाच करवाने के लिए तैयार है अब फिर दूसरे दिन न्यूस चैनल पर ब्रेकिंग न्यूस चलती है मधुमिता हत्यकार में परिवार चाता है सीबी आई जाच सरकार के पास सौपी गई अरजी लेकिन मधुमिता शुकला की कहानी यहां से शुरू नहीं होती उसे जानने के लिए हम चलते हैं और पीछे उत्तर प्रदेश लखीमपुर खेडी में एक परिवार रहता था इस परिवार के मुखिया फॉरेस्ट रेंजर ओफिसर थे और उनके चार बच्चे जिसमें तीस इसरे नंबर की बेटी का नाम मधुमिता शुकला था मधुमिता को परिवार वाले प्यार से मधु कहकर बुलाते मधु बच्चपन से पढ़ने में बहुत तेज थी और इसने 12 साल की उमर में ही लहु का रंग एक है अमीर क्या गरीब क्या खुद की लिखी कविता को स्टे 9 जून 1996 की दोपहर को मधु के पिता की ब्रेन हेमरेज की वजा से मौत हो गई परिवार के उपर दुख का साया मन राने लगा इसी समय मधु को एहसास हो गया था कि उसे कविताओं की दुनिया में ही नाम कमाना है उसने खुद से वादा किया एक दिन वो इस देश की अगे बढ़ने के लिए महनत भी करने लगी धीरे धीरे समय का पहिया घुमने लगा देश भर के लोग मधुमिता शुकला को एक कवित्री के रूप में जानने लगे मधुमिता नाइट्स के नाम से मुंबई जैसी माया नगरी में भी शोज होने लगे मधुमिता की लाइफ में सब कुछ बढ़िया चलने लगा पॉपुलेरिटी और पैसो की बरसात होने लगी एक शो के लिए मधुमिता चालिस हजार तक चार्ज करने लगी इसी बीच तारीक आई 24 ओक्तूबर 2001 लखनव में मधुमिता का कवी सम्मेलन चल रहा था इसी शो में BSP पार्टी से मंत्री अमर्मनी त्रिपार्ठी का परिवार भी आया हुआ था अमर्मनी की दो बेटियां अपनी दादी सावित्री देवी के साथ मौजूद थी सावित्री देवी को मधुमिता शुकला की कविताय बहुत अच्छी लगी उन्होंने मधु से कहा बेटि आप बहुत अच्छा बोलती है मैं प्रदेश सरकार में मंत्री अमर्मनी त्रिपार्ठी की मा हूँ कृपया हमारे घर पदारी है मधुमिता ने भी मुस्कुराते हुए हा कह दिया लेकिन मधुमिता को नहीं मालूम था कि सावित्री देवी का न्योता उसकी लाइफ को 360 डिग्री बदलने वाला है उसे ये भी नहीं मालूम था कि अब उसकी लाइफ में लव, सेक्स और पॉलिटिक्स की एंट्री होगी अब मधुमिता की लाइफ में अमर्मनी त्रिपार्ठी की एंट्री होने वाली थी अमर्मनी त्रिपार्ठी के घर जाने से मधुमिता के भाई ने रोका था और कहा था कि ये बहुत ताकतवर लोग हैं, इनके बारे में बहुत सी बातें मार्किट में फैली हुई हैं, हो सके तो इनसे दूर रहो। मधुमिता इस बात को अंसुना करते हुए कहती है, एक पब्लिक परस्नलिटी को सबसे मतलब रखना पड़ता है, तुम लोग चिंता ना करो और अपने काम से काम रखो। इसके बाद मधुमिता अमर्मनी के घर चली गई, वहाँ उसकी मुलाकात अमर्मनी से हुई, उसने मधुमिता को देखते ही कहा, आप बहुत अच्छी कवित्री हैं, आप हमारे लिए भाशन क्यों नहीं लिखती? इसके बाद अमर्मनी और मधुमिता के बीच दोस्ती की शुरुवात हुई, मधुमिता अमर्मनी के लिए भाशन भी लिखने लगी, दोनों के बीच की दोस्ती बढ़ने लगी, और कब इस दोस्ती ने प्यार का रूप ले लिया, किसी को पता नहीं चला, लेकिन इस अफे प्रेर की भनक अमर्मनी के ओफिस से होते हुए उसकी पतनी के पास भी पहुच गई। अमर्मनी के घर में विवाश चुरू हो गया। इधर मदुमिता के घर वाले भी उसे समझाने लगे। लेकिन मदुमिता का ब्रेन वाश हो चुका था। वो एक शब्द भी अमर्मनी के खिलाफ नहीं सुनना चाती थी। अमर्मनी त्रिपाठी और मदुमिता शुकला का प्यार इस मुकाम पर पहुच गया था कि दो बार मदुमिता प्रेगनेंट हो गई। लेकिन दोनों बार अमर्मनी त्रिपाठी ने मदुमिता को समझाब हो जाकर अबोर्शन के लिए राजी कर लिया। लेकिन फिर तीसरी बार भी मदुमिता प्रेगनेंट हो गई। इस बार उसने ठान लिया था कि अबोर्शन नहीं करवाईगी। और इसी लिए अमर्मनी और मदुमिता के बीच रिष्टा खराब होने लगा। मदुमिता उससे शादी करना चाहती थी। लेकिन अमर्मनी मदुमिता से पीछा छोडाना चाहता था। मदुमिता की प्रेगनेंसी की बात अमर्मनी की बीवी को भी पता चल गई। उसे बहुत गुस्सा आया और उसने मन ही मन में एक साज़ेश रची अब कहानी में प्रकाश और संतोष की एंट्री होती है वैसे तो ये पेशे से शूटर थे लेकिन ये अमर्मनी के काफी खास भी थे ये दोनों अमर्मनी की बीवी मदुमनी को भावी कहकर बुलाते थे एक दिन की बात है दोनों शूटर अमर्मनी के घर में बैठे थे तब ही अमर्मनी की बीवी वहां आती है और कहती है कि लगता है आप दोनों मुझे बस भावी कहते हैं लेकिन मानते नहीं हैं अगर वाकई भावी मानते होते तो अभी तक आप अपनी भावी के घर को बरबाद करने वाली को ठिकाने लगा दिये होते इतना खेकर अमर्मनी की बीवी मदुमनी वहां से चली जाती है और फिर ठीक तीन दिन बाद तारीख आती है 9th May 2003 लखनों की सुभा पेपर मिल की कॉलानी में मदुमिता शुकला का घर इस दिन मदुमिता और उसकी बहन का दोपैर में मार्किट जाने का प्लैन था लेकिन सुभा से मदुमिता की अमर्मनी से फोन पर लड़ाई चल रही थी इसलिए दोपहर होते होते मधुमिता ने अपनी बेहन से कहा कि तुम अकेली मार्केट चली जाओ, मैं घर में ही आराम करना चाहती हूँ बेहन ने भी हामी भर दी और मार्केट की तरफ निकल गई करीब आदे घंटे बाद ही पेपर मिल कॉलानी में दो लोगों की एंट्री होती है ये दो कोई और नहीं बलकि शूटर प्रकाश और संतोश थे ये दोनों मधुमिता शुकला के घर की बेल बजाते हैं घर का दर्वाजा उनका नौकर देश राज खोलता है ये लोग पहले भी मधुमिता के घर आ चुके थे इसलिए सीधे अंदर आ जाते हैं और देश राज से कहते हैं की मैडम को बुलाओ कुछ बात करनी है इसके बाद मधुमिता बहार आती है और देश राज को चाय बनाने के लिए किचन में बेज देती है देश राज चाय बना ही रहा था कि उसे कोली चलने की अवाज सुनाई देती है वो डर जाता है और सीधा हॉल की तरफ भागता है वहाँ पहुचकर देखता है कि मधुमिता को कोली लग चुकी थी वो जमीन पर गिरी हुई थी बॉडी से खून बह रहा था संतोश और प्रकाश घर से भाग चुके थे यही बयान देश राज ने पुलिस के सामने भी दर्ज करवाया पुलिस ने बॉडी को पोस्ट मॉटम के लिए भेजा जाँच में निकल कर सामने आया कि मधुमिता शुकला सेवन मन्स प्रेगनेंट थी इसके बाद डियने जाँच हुई जाँच में पता चला कि मधुमिता की कोक में पल रहा बच्चा उत्तर प्रदेश के बाहुबली नेता अमर मनी त्रिपाठी का था पैसे और पावर का खेल शुरू हो चुका था अमर मनी त्रिपाठी कोई छोटा नाम नहीं था ये छे बार MLA और हर पाठी की सरकार का ज़रूरी हिस्सा हुआ करता था जनता को भी जस्टिस की कम ही उम्मीद थी लेकिन फिर कहानी में मीडिया की पावर आई देश की मीडिया ने मधुमती शुकला का साथ दिया और सियासत की पावर कम होते हुए नजर आई पुलिस ने अमर मनी त्रिपाठी उसकी पत्नी मधुमनी त्रिपाठी भतीजा रोहित चतुरवेदी और दो शूटर प्रकाश और संतोश को गिरफतार कर लिया केस को देहरदून की फास्ट्रेक कोट में ट्रांसफर किया गया पुलिस ने चार शीट पेश की और कोट ने अमर मनी त्रिपाठी उसकी पत्नी मधुमनी त्रिपाठी, रोहित चतुरवेदी और संतोश को उमर कैद की सजा सुनाई प्रकाश पांडे को संदेह के चलते रिहा कर दिया लेकिन इसके बाद केस नैनीताल हाई कोट पहुचा जुलाए 2011 में कोट ने चारो की सजा को बरकरार रखा और प्रकाश पांडे को भी उमर कैद की सजा सुनाई अब गुना की हर आहट होगी नाकाम सुनते रहिए अपराद झाल